नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि क्लोपिलेट टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, क्लोपिलेट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और क्लोपिलेट टैबलेट की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि क्लोपिलेट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए क्लोपिलेट एक brand name है क्लोपिलेट टैबलेट के अंदर salt composition क्लोपिडोग्रेल 75 mg होता है क्लोपिलेट टैबलेट एक antiplatelet drug class की दवा है क्लोपिलेट टैबलेट शरीर में खून को पतला करती है और शरीर की नसों में खून के clot बनने से रोकने में मदद करती है क्लोपिलेट टैबलेट खून को पतला रखती है जिसकी वज़से दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का जोखिम कम हो जाता है जिन व्यक्तियों को पहले कभी दिल का दौरा पढ़ चुका है या लखवा लग चुका है ऐसे व्यक्तियों में दिल का दौरा पढ़ने का या लखवा लगने के जोखिम को कम करने के लिए भी डौक्तर क्लोपिलेट टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Clopulate Tablet की वज़ा से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Clopulate Tablet की वज़ा से कुछ Side Effects हो सकते हैं जैसे नाक से खून आना, दस्त होना, बधजमी होना, सीने में जलन होना और पेट में दर्ध होना आदी Side Effects Clopulate Tablet की वज़ा से हो सकते हैं Clopulate Tablet खून को पतला करती है जिसकी वज़ा से कोई चोट लगने के बाद अधिक खून बहने का जोखिम अधिक हो जाता है अगर आप Clopulate Tablet को ले रहे हैं और अगर आपको ज्यादा चोट लग गई है तो आपको तुरंत ही नजदी की हॉस्पिटल में जाना चाहिए ताकि अधिक ब्लीडिंग होने के जोखिम को कम किया जा सके अब हम डिसकस करेंगे की Clopulate Tablet को कैसे लेना recommended होता है Clopulate Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Clopulate 75 mg Tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं Clopulate Tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना recommended होता है Clopulate Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की Clopulate Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अगर किसी व्यक्ति की कोई सरजरी होने वाली है या दान्त निकलवाना है तो ऐसी स्थिती में डॉक्तर सरजरी करने से या दान्त निकालने से एक से लेकर दो सब्सक्राइब पहले Clopulate Tablet को बंद करने की सला दे सकता है इसलिए यदि आपकी सरजरी होने वाली है या आपको दान्त निकलवाना है तो आपको Clopulate Tablet के बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए शरीर में प्लेटलेट्स कम होने पर, पेट में अलसर होने पर, पेट में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, कीमोफिलिया होने पर, ब्रेन हेम्रेज होने पर और लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर Clopulate Tablet को लेना recommended नहीं होता है इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Clopulate Tablet को नहीं लेना चाहिए पेट में गैस और एसिडिटी को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली proton pump inhibitors दवाईया जैसे इसोमेप्राजोल, ओमेप्राजोल, पैटोप्राजोल और रैबिप्राजोल आदी दवाओं के साथ Clopulate Tablet को लेना recommended नहीं होता है इसके अलावा दर्द को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली non-steroidal anti-inflammatory दवाईया जैसे एसिकलोफनेक, डाइकलोफनेक, आईबुप्रोफेन और निमसुलाइड आदी दवाओं के साथ भी Clopulate Tablet को लेना recommended नहीं होता है अभी इसके बारे में परियाप्ट डेटा अवेलेबल नहीं है कि Clopulate Tablet Pregnant महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्तर Clopulate Tablet को लेने की सलाह तभी देते हैं जब Clopulate Tablet का देना बहुत ही जरूरी हो और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Clopulate Tablet का सेवन करना recommended नहीं है स्तनपान करा रही महिलाओं में Clopulate Tablet मा के दूद के जरिये बच्चे तक पहुच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकती है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Clopulate Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुच सकती है